पीए पोदी से वुलाकात के बाद इटली की पीएम ने चीन को दिया जटका जिनपिंग के ड्रीम प्रोजेक्ट बियाराई से बाहर हुआ इटली क्या धरा रहे जाएगा चीन का बेल्ड रोड इनिशेटिव का सपना भारत और इटली की बढ़ती नजदी क्योंकि भी चीन की मुसीबत भी बढ़ गई है हाली में इटली ने चीन को बड़ा जटका देते वे श्री जिनपिंग के ड्रीम प्रोजेक्ट से बाहर निकलनी की घोशना की है दरसल इटली सरकार का माना है कि चीन का बियाराई यानि की बेल्ट रोड इनिशेटी प्रोजेक्ट फिलहाल थंडे बस्ते में चल रहा है और अपनी उमीदों पर खरा नहीं उतर पाया है या तकी जॉर्जिया मैलोनी ने कहा ये डील एक गलती थी जिससे सुधारने का काम किया जा रहा है पाकिस्तान और शिलंका में भी इस हाव को दुन्या भर में फैलाने के लिए एक वेपन के तौर पर प्रियोग हो रहा है कई सारे देश इस पर अर्वों खर्बों रुपे खर्च करेंगे लेकिन इसका फायदा चीन को ही होगा चीन का बेल्ट रोड इनिशेटीव 2013 में लॉंच हुआ था और लगबग 1500 देश की कमी के कारण बियाराई प्रोजेक्ट पिछले कुछ सालों से अटका है चीन इटली के बदलते रिष्टों के बीच भारत का नाम लिया जा रहा है एक्सपोर्ट का मानना है कि इटली के इस प्रोजेक्ट के छोणने की पीछे भारत ने एहम भुमी का निभाई है कुछ सम इधर भारत सरकार ने यूरोप मिडल इस्ट कॉरिडूर के लिए नेताओं को सहमत कर लिया तब दुनिया के देशों को चीन और भारत की बीच का फरक नजर आया यानि कि मिडल इस्ट कॉरिडूर से अगर भारत को लाब हो रहा है तो ये दूसरे देशों के ये भी उतना ही फाइदे मंद होगा और यही बात G20 देशों को भागई इटली अब उन देशों में शामिल है जिसने भारत के सबसे महतवकांशी प्रोजेक्ट मिडिल इस्ट यूरोप कॉरिडूर में हामी दी है और तो और ग्लोबन लेवल पर महामारी के बाद चीन की इमेज काफी बिगड़ी है कोई भी देश चीन पर भरोसा करने से वहले सौ बार सोचते हैं और इसका सबसे जादा फाइदा भारत को हो रहा है देखा जाए तो G20 के दोरान भारत ने चीन की चाल को दुनिया के सामने एक्सपोज किया है और ये बात अब धीरे धीरे अन्ने देशों को भी समझ आ रही है इससे पहले फिलिपिन्स में चीन के वियाराई प्रोजेक्ट से अपने हाथ खड़े कर दिये कुल मिलाकर अगर फियपिन्स और ये रोप की सबसे बड़ी एकोनॉमी में से एक इटली की देखा देखी कई दूसरे देश बेल्ट रोड इनिशेटिव से बाहर निकलते हैं कर दो कर दो